हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UTKRISHT ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर और मैं पंकज जोशी आप सभी का UTKRISHT ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज यानी कि आप लोगों को दिख रहा होगा कि भारत की नदियों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, ये हमारा सेशन चल रहा है और यानी कि भारतीय जो भूगोल है, भारतीय भूगोल के प्रश्न मैं आपके बीच लेकर आ रहा हूँ। इससे पहले भी मैं जो हूँ पार्ट वन लेकर आ चुका हूँ, तो जिन लोगों ने वो नहीं देखा तो आप लोग जाकर उसे अवश्य देखें। उसमें मैं यानी कि भारत की जो परियोजना या बांध है पूरे डिटेल से आपके बीच लेकर आ चुका हूं। आज हमारी चर्चा होने वाली है भारत की नदियों से संबंधित प्रश्न पर और ये सारे के सारे जो मैंने क्वेश्चन लाए हैं ये दोस्तों कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए ये सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कोई सी भी एग्जाम हो सबके लिए ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो चलिए फिर ज़्यादा समय ना लेकर इसका शुरू कर देते हैं, शुरुआत कर देता हूं। और सबसे पहला जो आज के सेशन का क्वेश्चन है वो हमारा क्वेश्चन है कि सुंदरवन डेल्टा का जो निर्माण है वो करने वाली नदियां कौन सी है। हमारा जो सुंदरवन डेल्टा है पश्चिम बंगाल में, उसका निर्माण कौन करती है? तो ऑप्शन है आप सभी के सामने, एक मिनट, ये ऑप्शन के ऊपर आ चुका। ऑप्शन है सिंधु तथा झेलम, गंगा तथा झेलम, गंगा तथा ब्रह्मपुत्र या फिर गंगा सिंधु। सभी लोग फटाफट से कमेंट बॉक्स में अपना जवाब भी देते रहेंगे और इसे मैं दोस्तों आपको बिल्कुल मैप के माध्यम से भी समझाता रहूंगा, तो इससे आप लोगों को ये क्वेश्चन, क्वेश्चन तो याद होंगे और साथ ही साथ इससे जुड़ी और चीज़ें भी याद होती रहेगी। तो पहला क्वेश्चन था सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन सी है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन सी। जो लोग जा रहे होंगे यहाँ पर यानी कि सी के साथ, वो वहाँ पर बिल्कुल सही जा रहे हैं। यहाँ पर थोड़ा सा आपको मैप के माध्यम से भी समझा दे देता हूँ। देखिए यहाँ पर अगर आप लोग देख रहे होंगे तो इस जगह पर आपको इस दिशा से गंगा नदी आती हुई दिख रही है और इस दिशा से आपको ब्रह्मपुत्र आते दिख रही, और ये जो पूरा यहाँ पर आपको ये दिख रहा है यही दोस्तों वो, अ, ब्रह्मपुत्र यानी कि जैसे सुंदरवन डेल्टा के नाम से जाना जाता है, ये गंगा और ब्रह्मपुत्र के द्वारा बनाया जाता है। तो ये पूरा डेल्टा बन रखा है यहाँ पर नदियों के द्वारा, नदी यहाँ पर फैल जाती है। भाई डेल्टा क्या होता है, जहाँ पर नदी अपना जो है जल फैला देती है पहुंचकर इस प्रकार से, तो ये यहाँ पर बनता है ये वाला। तो याद रखना है यानी कि सुंदरवन डेल्टा इसे गंगा और ब्रह्मपुत्र के द्वारा निर्मित किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन है बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जाना जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जाना गया है। ऑप्शन है महागंगा, मेघना, पद्मा या फिर जमुना। तो सब लोग फटाफट से कमेंट बॉक्स में अपना जवाब देते रहे कि बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जाना जाता है। और जो लोग जा रहे होंगे यानी कि यहाँ पर भी ऑप्शन सी के साथ पद्मा के साथ, वो बिल्कुल राइट जा रहे होंगे। तो बांग्लादेश में जो गंगा है इसे पद्मा के नाम से जाना जाता है। अगर हम लोग इसे मैप में देखें तो मैप में मैंने थोड़ा सा आपको समझाया है कि किस किस तरह से किस किस नामों से इसे जाना जाता है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे इस जगह पर देखिए ये वाला, यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे ये हमारी गंगा आ रही है और जब गंगा आगे आती है तो गंगा बांग्लादेश में पहुँचते ही ये पद्मा के नाम से जानी जाती है। और इस दिशा से दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी आ रही है और ब्रह्मपुत्र यहाँ पर बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है। तो पद्मा के नाम से गंगा जानी जाती है और जमुना के नाम से ब्रह्मपुत्र जानी जाती है। जब पद्मा और जमुना दोनों मिल जाती हैं तो ये पद्मा के नाम से आगे बढ़ती हैं और आगे बढ़ते हुए फिर इसमें एक मेघना नदी आकर मिलती है और फिर ये मेघना के नाम से फिर जो है बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है? गंगा को पद्मा के नाम से, ब्रह्मपुत्र को मेघना के नाम से, बाद में सॉरी जमुना के नाम से, बाद में इसमें मेघना मिलती है, फिर ये मेघना के नाम से इसमें गिर जाती है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट था जो मैंने अभी आप लोगों को बताया। बाकी अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ता हूँ। अगला क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन, और इस तीसरे क्वेश्चन में पूछा है कि निम्न में से किस स्थान पर अलकनंदा नदी तथा भागीरथी नदी का संगम होता है? और ऑप्शन है आप सभी के सामने, विष्णु प्रयाग है, देव प्रयाग है, नंद प्रयाग या फिर कर्ण प्रयाग। निम्न में किस स्थान पर अलकनंदा और भागीरथी नदी का संगम होता है? तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑप्शन बी के साथ जो जा रहे होंगे वो बिल्कुल यहाँ पर सही जा रहे हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इसके अलावा अगर मैं आप लोगों को ये जो पंच प्रयाग है ये दोस्तों उत्तराखंड में है, तो थोड़ा सा अगर मैं आप लोगों को इसे बताऊँ तो आप लोग यहाँ पर इसे याद कर सकते हैं। देखिए पंच प्रयाग में जो हमारी जो अलकनंदा नदी है, अलकनंदा नदी पर बने हुए सारे के सारे पंच प्रयाग। ये बद्रीनाथ से इस तरह से अलकनंदा नदी आ रही है। तो सबसे पहले आपको दिखेगा विष्णु प्रयाग, और विष्णु प्रयाग में धौली गंगा और अलकनंदा मिल जाती है। फिर यहाँ से नदी आगे बढ़ती है तो अगला जो प्रयाग आता है, अगला आता है नंद प्रयाग, और नंद प्रयाग में जो है इस नदी से नंदाकिनी मिल जाती है। तो अलकनंदा, नंदाकिनी नंद प्रयाग में मिल जाती है। नेक्स्ट जो प्रयाग आता है वो कर्ण प्रयाग आता है, और कर्ण प्रयाग में पिंडर नदी आकर मिल जाती है अलकनंदा से। फिर अगला आता है रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग में केदारनाथ से आती है हमारी मंदाकिनी, तो अलकनंदा मंदाकिनी रुद्रप्रयाग में मिलती है। इसके बाद आता है देवप्रयाग। देवप्रयाग में भागीरथी और अलकनंदा का संगम, और यहीं से फिर ये गंगा कहलाती है। तो ये दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अलग अलग ये पांचों की पांचों जो प्रयाग है क्रम से पूछे जाते हैं, कभी ऊपर से नीचे भी पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले विष्णु प्रयाग, फिर नंद प्रयाग, फिर कर्ण प्रयाग, फिर रुद्रप्रयाग, फिर देवप्रयाग आता है। चलिए चलता हूँ आगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है चौथा प्रश्न, और चौथे प्रश्न में आपसे पूछा है कि निम्न में से किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है। भाई चार धामों में से एक है बद्रीनाथ, जो हमारे बड़े चार धाम हैं, और जो उत्तराखंड के चार धाम भी है, जैसे बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री, उनमें भी एक है बद्रीनाथ। चमोली जनपद में पड़ता है, तो आपको बताना है किस नदी के तट पर है। पिंडर नदी है, अलकनंदा है, गंगा है या फिर भागीरथी नदी। तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में अपना जवाब करते रहें कि किस नदी के तट पर स्थित है हमारा बद्रीनाथ धाम। तो राइट आंसर अगर हम लोग इसकी बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा यानी कि ऑप्शन बी, अलकनंदा नदी। ये आप लोगों को देख रहे होंगे दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर पूरा ये बर्फबारी से लदा हुआ है। ये हमारा बद्रीनाथ धाम है और इसी के साथ में बद्रीनाथ से गुजर रही है अलकनंदा नदी।
और यहीं से आगे दोस्तों एक बहुत ही सुर्खियों में स्थल है अभी, यानी कि जो जोशी मठ है, आप लोगों ने अभी देखा होगा कि जोशी जो मठ है, जोशी मठ इस समय बहुत ज़्यादा सुर्खियों में है क्योंकि वहाँ पर भूधसाव हो रहा है, तो वो बिल्कुल बद्रीनाथ के ही निकट है और अलकनंदा नदी के साथ ही बना हुआ है। बाकी बढ़ता हूँ फिलहाल अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है पांचवा क्वेश्चन, और इस पांचवें क्वेश्चन में पूछा है कि निम्न में से कौन सी श्रेणी यमुना तथा सोन नदी के मध्य जल विभाजक का का, काम करती है? यानी कि कौन सी श्रेणी यमुना और सोन नदी पूछा है, इनके मध्य जल विभाजक का काम करती है। मतलब आप लोगों को बताना है कि जैसे ये हमारी यमुना नदी आ रही है तो यमुना नदी के बीच में एक कोई श्रेणी इस प्रकार से होगी, फिर हमारी यहाँ पर आ जाएगी सोन नदी। वरना अगर ये विभाजन श्रेणी ना होती तो सोन नदी इधर हो सकती थी या यमुना नदी इधर हो सकती। तो ये एक विभाजक का काम करती है, वो आपको पहाड़ी बतानी है। मैकाल की पहाड़ी है, कैमूर की पहाड़ी है, अरावली पहाड़ी है या फिर नीलकंठ की पहाड़ी है। तो जिन लोगों का जवाब जा रहा होगा यानी कि ऑप्शन बी के साथ, वो बिल्कुल यहाँ पर सही जा रहे हैं। तो कैमूर की जो पहाड़ियाँ हैं आपको याद रखना है, यमुना और जो सोन नदी है, ये हमारी यमुना नदी हो गई यहाँ पर, और ये हमारी क्या हो गई, सोन नदी। तो इन नदियों का जो विभाजक का काम करती है वो कैमूर की पहाड़ियाँ करती है। बाकी मैप के माध्यम से अगर मैं आपको इसे दिखाऊं तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये मैप के माध्यम से इस जगह पर देखिए, यहाँ पर आप लोगों को दिख रही होगी, ये वो हमारी कैमूर की पहाड़ियाँ, ये वाली, ये है इस जगह पर कैमूर, और यमुना नदी ये इस जगह से इस प्रकार से यहाँ तक आ जाती हैं, और हमारी सोन नदी इस जगह से इस कैमूर की पहाड़ी से गंगा में मिल जाती है। तो यमुना इस जगह पर यहीं पर प्रयाग में मिल जाती है। तो सोन और जो यमुना है इनके बीच हमारी जो कैमूर पहाड़ी है ये विभाजन का काम करती है। बाकी बढ़ता हूँ अगले क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न देखिए, छठा क्वेश्चन है, और छठे क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि निम्न में से कौन सी नदी यमुना नदी में नहीं मिलती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि यमुना नदी में कौन सी नदी नहीं मिलती है। इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम है। और मैं पहले बता दूं दोस्तों, जो मैंने ये क्वेश्चन लाए हैं ये सारे के सारे सारे के सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे हुए हैं। मैंने सभी क्वेश्चन वही लाए हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए ऐसे क्वेश्चन आगे भी पूछे जा सकते हैं। तो इसे ईमानदारी से, सावधानी से, बढ़िया तरीके से पढ़िए और इनको बढ़िया तरीके से याद कीजिए। डेफिनेटली जो मैं ये geography की आपके लिए सेशन चला रहा हूँ, मैं पूरे आपसे वादा करता हूँ कि geography के जो पूरे सेशन है, मतलब मैंने पहला वीडियो ला चुका हूँ, मैं बांध और बांध के अलावा वहाँ पर परियोजना जो है वो मैं वीडियो ला चुका हूँ, उसमें सारे क्वेश्चन हैं। दूसरा जो मेरा ये वीडियो आपके बीच आ रहा है, इसमें मैंने सारी जो नदियाँ हैं, नदियाँ कंप्लीट कर रहा हूँ, और फिर नेक्स्ट वीडियो इसी टाइप से मैं geography के टारगेट करते हुए सारे के सारे टॉपिकों को कवर करवाने वाला हूँ एमसीक्यू के माध्यम से। तो फिलहाल इसका आप लोगों ने जवाब दे दिया होगा, इसका राइट आंसर जिन लोगों ने दिया होगा यानी कि ऑप्शन सी सोन नदी, उनका बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगर हम लोग यहाँ पर मैप के माध्यम से मैं यहाँ पर दिखाऊँ आपको, तो आपको याद रखना है दोस्तों कि जो सोन नदी है ये दोस्तों यमुना में नहीं मिलती है। अभी जस्ट हमारी चर्चा भी हुई थी। अगर हम लोग देखें यमुना नदी इस प्रकार से आती है और यमुना नदी यहाँ से आते हुए जो है हमारी जो गंगा नदी है ये प्रयागराज में मिल जाती है। तो प्रयाग में तो गंग यमुना से गंगा से यमुना मिल जाती है, ये हमारी गंगा हो जाई, ये हमारी यमुना हो गई।
अब जो हमने सोन नदी पूछी, यहाँ से जब गंगा आगे बढ़ती है तो जो सोन नदी है, सोन नदी आके गंगा में मिल जाती है। तो आपको याद रखना, देखो अगर बेतवा की बात करूँ मैं तो हमारी जो बेतवा नदी है, बेतवा यमुना में मिल जाती है। इसके अलावा चंबल नदी यमुना में मिल जाती है, सिंध नदी यमुना में मिल जाती है, इसके अलावा केन नदी भी यमुना में मिल जाती है। ये सारी नदियाँ जो है यमुना से, बाकी मैं मैप के माध्यम से भी आपको दिखा देता हूँ और ज़्यादा बेटर आपको ये याद हो जाएगा। देखिए यहाँ पर अगर आप लोग देख रहे होंगे इसे, तो ये देख लीजिए, ये हमारी नदी है, ये इधर से आपको दिख रही होगी, ये हमारी है ये वाली यमुना नदी, और यमुना नदी हमारी प्रयागराज में मिल जाती है। तो यमुना में कौन कौन सी मिल रही है? देखो केन नदी मिल रही है, बेतवा यमुना की है, सिंध यमुना की है, चंबल भी यमुना की है। बाकी जो टोन्स है और जो सोन नदी है, ये दोस्तों हमारी जो गंगा आगे जा रही है, तो ये सोन नदी किसकी सहायक नदी हो जाएगी? गंगा की नदी। तो आपको ये चीज़ें याद होनी चाहिए, अच्छे तरीके से आनी चाहिए। सातवां क्वेश्चन देखिए, सातवें प्रश्न में आपसे पूछा है कि निम्न में कौन सी नदी गंगा नदी में बाएँ से नहीं मिलती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया कि गंगा में बाएँ से, मतलब अगर आप गंगा ये बह रही होगी तो आपको पता है कि गंगा का बाएँ ये वाला है और ये नीचे का दाएँ हो जाएगा। तो कौन सी नहीं मिलती है गंगा में? देखो यहाँ नहीं पर जाना है, तो गंगा में कौन सी बाएँ से नहीं मिलती है? केन नदी, बेतवा नदी, सोन नदी, चंबल नदी। तो फटाफट से सब लोग अपना कमेंट बॉक्स में जवाब करते रहें। बाकी जिन लोगों का आ रहा होगा यानी कि ऑप्शन सी सोन नदी, वो यहाँ पर बिल्कुल राइट जा रहे हैं। तो निम्न में से कौन सी नदी गंगा में बाएँ से नहीं मिलती है? तो बाएँ से गंगा में सोन नदी नहीं मिलती है, है ना। ऊपर वाला इसका राइट हैंड हो जाएगा, नीचे से बाएँ। अगर मैं मैप के माध्यम से आपको इस नदी को दिखाता हूँ तो अभी तक भी मैंने यही चित्र आपको दिखाया था। ये हमारी गंगा नदी जा रही है, ये वाली, ये वाली, और ये गंगा नदी में जो आने वाली है सारी दाहिनी नदियाँ हैं ऊपर से, और ये जो नदी है सोन नदी, ये दोस्तों बाएँ से नहीं मिलती है बल्कि ये दाएँ से मिलती है। तो ये आपको याद रखनी थी। बाकी सारे के सारे केन हो, अगर मैं यहाँ पर मैप के माध्यम से इसे फिर से आपको दिखाऊं, यहाँ पर देखिए केन, बेतवा, ये तो खैर वैसे चंबल की सहायक नदियाँ हो गई। क्वेश्चन यहीं से वैसे अगर आप लोग इसे पहचान लेते तो यहीं से आप लोग इसे सही कर लेते। अगला क्वेश्चन देखिए, आठवां क्वेश्चन है, और आठवें क्वेश्चन में पूछा है कि बेतवा नदी किसकी सहायक नदी है। अब देखो फिर से सिंपल सा क्वेश्चन आ गया, अगर आपने मैप इसे देख लिया होगा मेरा ठीक से जो मैंने आपको बताया था, तो आसानी से बता दोगे कि बेतवा नदी किसकी सहायक नदी है, केन की है, यमुना की है, सोन की है या फिर चंबल की है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, सब लोग जा रहे होंगे ऑप्शन बी के साथ, यानी कि यहाँ पर आप लोगों ने अभी मैंने आपको दिखाया था कि जो बेतवा नदी है ये आपको यहाँ पर दिख रही होगी, ये है बेतवा नदी, और बेतवा नदी सीधा यमुना नदी से मिल रही है, केन भी यमुना से मिल रही है, सिंध भी यमुना से मिल रही है, चंबल भी। दोस्तों ये चार नदियाँ बिल्कुल रटनी पड़ती है यमुना की सहायक नदियाँ, बाकी गंगा की उत्तर वाहिनी दक्षिण वाहिनी इनको भी रटना पड़ता है।
आगे बढ़ता हूँ अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए आ गया फिर से, यानी कि गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान से होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ है कि गंगा की एकमात्र, मतलब बाकी गंगा की जितनी भी सहायक नदियां कहीं ना कहीं पर्वतों से, पहाड़ों से निकलती हैं, पर एक ऐसी है जो मैदान से निकलती है। तो आप लोगों को बताना है कि ऐसी कौन सी नदी है जो गंगा में मैदान से मिलती है। ऑप्शन है केन, यमुना, गोमती या फिर चंबल। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि गोमती नदी दोस्तों। तो गोमती नदी गंगा में मिलती है और गंगा में मिलने वाली दोस्तों एकमात्र जो मैदान से उद्गम होकर आती है। यहाँ पर देख रहे हो कि आपको ये गोमती नदी ये वाली और सीधा गंगा में आकर मिल रही है। और ये गंगा में कहाँ से मिल रही है, यानी कि बाएं से आकर गंगा में मिल रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दसवां क्वेश्चन है और दसवें प्रश्न में पूछा है कि निम्न में कौन सी नदी यमुना नदी की सहायक नदी नहीं है। देखो फिर से क्वेश्चन आ गया कि यमुना की सहायक नदी कौन सी नहीं है, पहचान करनी है। रामगंगा नदी है, यमुना नदी है, गड़बड़ हो गया, देखो यमुना की पूछी है तो यमुना दे दी, चलो कोई बात नहीं, यमुना, गोमती या फिर चंबल। तो चलिए फिलहाल आप लोग पहचान लीजिए कि यमुना की इनमें से कौन सी सहायक नदी नहीं है। तो इसमें से दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का, यानी कि ऑप्शन गंगा की सहायक नदी नहीं है, तो इसमें से ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि रामगंगा नदी है ना। बाकी देखो गोमती नदी यमुना की सहायक नदी नहीं है, गोमती यमुना की हो गई, चंबल हो गई। ये क्वेश्चन एक तरह से दोस्तों गड़बड़ हो गया, इसको थोड़ा सा आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। देखो इनमें से दो ऑप्शन हमारे जो है यमुना की सहायक नदी के साथ आए। पूछा क्या था कि यमुना की सहायक नदी नहीं है, तो नहीं कौन सी नहीं होगी, तो आप लोगों को याद रखना, देखो एक तो रामगंगा नहीं होगी, क्योंकि रामगंगा किसकी सहायक नदी है, रामगंगा है गंगा की। यहाँ पर अगर आप देख रहे होंगे तो रामगंगा गंगा की है। दूसरा यमुना, ये वैसे गड़बड़ हो गया। और जो गोमती है, गोमती भी किसकी सहायक नदी है, गोमती भी गंगा की है, तो ये भी किसकी नहीं होगी, यानी कि ये भी नहीं होगी, ये भी नहीं होगी। और जो चंबल है, चंबल नदी किसकी है, इसकी। तो ये क्वेश्चन एक तरह से गलत हो गया, तो आप लोग इसको जो है सही कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखें तो इस क्वेश्चन को दोस्तों आप लोग सही कर लेना, ये क्वेश्चन मिसप्रिंट हो गया है, मतलब इसमें जो नीचे आंसर दिए गए हैं या जो ऑप्शन दिए गए हैं वो गलत हो गए, तो इसे आप अपने हिसाब से सही कर लीजिएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, भागीरथी नदी का उद्गम किस ग्लेशियर से होता है? ऑप्शन है यमुनोत्री, सतोपंथ, गंगोत्री या फिर दोस्तों पिंडारी ग्लेशियर। तो फटाफट ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, यमुनोत्री, सतोपंथ, गंगोत्री या पिंडारी। भागीरथी नदी पूछा है तो इसका जो राइट आंसर है, जो आप लोगों को जो भी जा रहे होंगे ऑप्शन सी के साथ, वो बिल्कुल सही जा रहे हैं, क्योंकि हमारी जो गंग भागीरथी नदी है, भागीरथी नदी है जो आपको जगह दिख रही है दोस्तों ये वाली, ये गोमुख जगह है और इसी गोमुख से निकलती है, यानी कि गंगोत्री ग्लेशियर जस्ट इसके ऊपर आपको दिखाई देगा और इसी के नीचे बनी हुई है ये गोमुख गुफा, और इसी गोमुख गुफा से हल्की सी जो धारा दिख रही है ये भागीरथी नदी के रूप में आगे बहती है।
अगला क्वेश्चन है बारहवां क्वेश्चन, और बारहवें क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि भारत में किस नदी को यारलुंग जांगबो नदी के नाम से जाना जाता है, या जो ये यारलुंग जांगबो नदी है ये भारत में किस नदी के नाम से जानी जाती है, ये आपको बताना है। तो यारलुंग जांगबो नदी को किस नाम से भारत में जाना जाता है? ऑप्शन है सिंधु नदी, गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र या फिर महानदी। तो लगा लिया होगा सब लोगों ने आइडिया, बड़ा सिंपल सा था, आपने भाषा ही पहचान ली होगी। तो इसमें से दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका, यानी कि हमारा ब्रह्मपुत्र नदी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे भारत में इस नाम से जाना जाता है। इसके अलावा दोस्तों आपको खास बात याद रखनी है, अगर मैं मैप के माध्यम से इसे आपको दिखाऊं, जो हमारी ब्रह्मपुत्र नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी ये हमारे चाइना से तिब्बत वाले क्षेत्र से निकलती है, तो यारलुंग सांगपो इसे वहाँ पर कहा जाता है और भारत में ये पहुँचती है तो इसे ब्रह्मपुत्र के नाम से भी जाना जाता है। बाकी अगर हम लोग इस क्षेत्र में देखें जो अरुणाचल प्रदेश आती है तो इधर इसे दिहांग नाम से भी जाना जाता है। बाकी इसकी सारी की सारी सहायक नदियाँ जिनसे मैंने आगे भी आपसे क्वेश्चन पूछा है और इन पर हम लोग आगे चर्चा करते रहेंगे। तो याद रखना है, तो जो ये क्वेश्चन था आ, कि यारलुंग सांगपो के नाम से किसे जाना जाता है, तो ब्रह्मपुत्र को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, तिब्बत स्थित मानसरोवर झील के निकट से किस नदी का उद्गम होता है? यानी कि तिब्बत में जो मानसरोवर झील है, जहाँ के लिए मानसरोवर यात्रा भी की जाती है, तो यहाँ से कौन सी नदी निकलती है? सिंधु नदी निकलती है, सतलज नदी, मतलब उसके निकट से पूछा है, या ब्रह्मपुत्र या फिर सारी की सारी नदियाँ निकलती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो लोग जा रहे होंगे यानी कि ऑप्शन डी के साथ, तो वो बिल्कुल सही जा रहे होंगे। मतलब ब्रह्मा जो मानसरोवर झील है, इस झील के आसपास से कहीं ना कहीं हमारी ये सारी नदियाँ निकलती है, सिंधु भी निकलती है, सतलज भी निकलती हैं और ब्रह्मपुत्र भी। अगर मैं मैप के माध्यम से आपको इसे दिखाऊं तो छोटा सा मैप आपको दिख रहा होगा, ये लगभग इसका पॉइंट है यहाँ पर मानसरोवर का। तो इधर से हमारी इंडस यानी सिंधु नदी निकल रही है, इधर से सतलज नदी भी जा रही है और ये हमारी ब्रह्मपुत्र भी जा रही है। तो जो हमारा मानसरोवर झील है, इस जगह से ये तीनों जाती है, सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र। तो क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ है, आगे भी रिपीट हो सकते हैं, इसलिए इसको अच्छे से याद रख लेना। चौदहवां क्वेश्चन देखिए, चौदहवें में पूछा है कि ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है। अभी जस्ट हमारी चर्चा हो चुकी थी। ऑप्शन है पद्मा, हिमजुंग, दिबांग या फिर सांगपो। तो फिलहाल आप लोग फटाफट से इसका जवाब दीजिए कि ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है, और इसका जो राइट आंसर है सांगपो। तो तिब्बत में दोस्तों इसे सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है, मतलब यारलुंग भी कहते हैं और सांगपो भी कहते हैं। अभी मैंने मैप पे भी आपको बताया था ना, तो ये देखो यहाँ यारलुंग सांगपो, तो तिब्बत में से यारलुंग और सांगपो के नाम से पुकारा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रहवा क्वेश्चन है, और पंद्रहवें क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि मानस नदी किस नदी की सहायक नदी है, सॉरी उपनदी है, मतलब मानस नदी किस नदी की उपनदी है या सहायक ही बोल सकते हैं आप। तो ब्रह्मपुत्र है, गंगा है, गोदावरी है या फिर कावेरी है। ये भी एग्जाम में दोस्तों दो तीन बार पूछा गया है कि मानस नदी किस नदी की उपनदी है या सहायक नदी है। ब्रह्मपुत्र है, गंगा है, गोदावरी है या फिर कावेरी है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन यानी कि ए। तो सहायक नदियां भी आप लोगों को आनी चाहिए, कुछ इंपॉर्टेंट जो सहायक नदियां होती है एग्जाम में पूछी जाती हैं।
अगर यहाँ पर हम लोग मैप के माध्यम से देखें तो ये हमारी ब्रह्मपुत्र नदी आ रही है, ये वाली, और इस ब्रह्मपुत्र में आपको यहाँ पर दिख रही होगी ये वाली नदी, तो ये मैंने यहाँ पर आपसे पूछी थी मानस नदी। तो मानस किसकी हो जाएगी, यानी कि ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है सोलहवां क्वेश्चन, और सोलहवें क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि नर्मदा नदी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच से होकर बहती है। भाई मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, नर्मदा नदी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच से होकर गुजरती है? और ऑप्शन आप सभी के सामने है यहाँ पर भांडेर एवं मैकाल पहाड़ी, ऑप्शन बी में है सतपुड़ा अरावली पहाड़ी, सी में है सतपुड़ा विंध्याचल पहाड़ी और डी में है विंध्याचल एवं अरावली पहाड़ी। तो फटाफट से इस क्वेश्चन का भी कमेंट बॉक्स में आप लोग जवाब करते रहें और जिन लोगों ने जवाब दिया होगा यानी कि ऑप्शन सी के साथ सतपुड़ा एवं विंध्याचल के साथ, वो यहाँ पर बिल्कुल सही गए हैं। यहाँ पर दोस्तों मैप के माध्यम से अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा ये वाला सीन। यहाँ पर देखिए ये जो है यहाँ पर आपको ये विंध्याचल पहाड़ी दिखाई दे रही है, ये वाली, ये है विंध्याचल पहाड़ी और बीचों बीच से जा रही है नर्मदा नदी और ये है यहाँ पर नीचे सतपुड़ा। तो विंध्याचल और जो सतपुड़ा, इन दोनों के बीच से हमारी कौन सी नदी बह रही है, यानी कि नर्मदा नदी बह रही है। तो क्या याद रखेंगे, सतपुड़ा विंध्याचल जो पर्वत है, विंध्याचल उत्तर में है, सतपुड़ा दक्षिण में है, दोनों के बीच से जाती है नर्मदा नदी। बाकी ताप्ती का भी यहीं से पूछता है, उस पर आगे क्वेश्चन पूछा है तो आगे चलकर उस पर भी चर्चा करने वाले हैं। फिलहाल सत्रहवें क्वेश्चन का जवाब दीजिए, निम्न में से कौन सी नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती है? जोर कहाँ देना है, जोर यहाँ देना है, नहीं करती है मतलब डेल्टा कौन सी नदी नहीं बनाती है। भाई डेल्टा मैंने अभी आपको बताया था ना, नदी दूर से आती है और वहाँ जाकर जो है फिर अपना इस प्रकार का तंत्र फैला देती है जाकर, तो इसको बोलते हैं डेल्टा, यानी कि नदी की जो है ये धारा इस प्रकार से आखिर में फैल जाती है, तो ये डेल्टा बन जाती है। तो आपको बताना है इनमें से डेल्टा कौन नहीं बनाती है, महानदी, गोदावरी, नर्मदा या फिर कावेरी नदी। तो सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, नर्मदा जो नदी है ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, बाकी ये सारी की सारी डेल्टाएं बनाती है। जैसे उदाहरण के लिए अगर मैं इस मैप के माध्यम से आपको इसे दिखाऊं तो आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे ये वाला, यहाँ पर देखिए महानदी का डेल्टा आपको इस जगह पर दिख रहा होगा फैला हुआ। इसके अलावा दूसरा आपको गोदावरी का डेल्टा यहाँ पर दिख रहा होगा, कावेरी अपना डेल्टा यहाँ पर बनाती है। बाकी जो नर्मदा है ये डायरेक्ट सीधा यहाँ पर गिर जाती है, इस प्रकार से एस्चुरी बना देती है। तो ये आपको याद रखना है कि जो हमारी नर्मदा और ताप्ती है ये दोनों नदियाँ दोस्तों डेल्टा नहीं बनाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अठारहवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी रिफ्ट वैली से होकर बहती है? अच्छा क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट। क्या पूछा है, रिफ्ट वैली यानी कि घाटी से होकर बहती है, रैंप घाटी भी आ जाता है। तो कावेरी नदी है, यमुना है, ताप्ती है, सोन नदी है। तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए कि कौन सी नदी रिफ्ट वैली से होकर बहती है। मतलब ऐसे करके दो आपको इधर जो है ऐसे करके बिल्कुल पहाड़ से देखेंगे ऐसे करके, और ये बीच में घाटी जो रिफ्ट वैली कैसे बनती है, नदियों से बनाई जाती है ये वाली, या प्लेट्स के सिस्टम से कट कर बनती है, तो इसके बीच से नदी जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी कि ऑप्शन सी ताप्ती नदी। ताप्ती जो नदी है ये हमारी रिफ्ट वैली से होकर बहती है। ये आपको यहाँ पर दिख भी रही होगी, नर्मदा और ताप्ती जो है दोनों नदियाँ, ये फिलहाल नर्मदा का है तो ताप्ती का भी ऐसा ही बिल्कुल काट करके जो है दोनों क्षेत्रों को, पर्वतों को काट कर आगे बह रही है।
अगला क्वेश्चन देखिए, उन्नीसवां क्वेश्चन है और इसमें पूछा है आपसे कि निम्न में से किस नदी का अमरकंटक से उद्गम होता है। अमरकंटक से भाई पूछा है कि अमरकंटक पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है, कावेरी, यमुना, नर्मदा या फिर सोन नदी। सिंपल सा क्वेश्चन है, अमरकंटक रट लीजिए, अमरकंटक पहाड़ी से कौन सी नदी उद्गम करती है। ऑप्शन में इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी। तो जो लोग यहाँ पर सी के साथ जा रहे होंगे वो बिल्कुल सही जा रहे हैं। बाकी मैप के माध्यम से अगर इसको देखा जाए तो ये इस नदी से कई बार क्वेश्चन अलग-अलग भी पूछे जाते हैं। ये आपको दोस्तों जो ये मैप दिख रहा है ये आपका पूरा की पूरा एमपी है, यानी कि मध्य प्रदेश है। और इस मध्य प्रदेश में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा अमरकंटक, और यहीं से हमारी ये पूरी जो नदी दिख रही है नर्मदा नदी यहाँ से बहते हुए सीधा इस तरह से अरब सागर में गिर रही है। तो इसमें कई बार ये पूछता है, जैसे जबलपुर है, भेड़ा घाट है, इसके अलावा जैसे ओंकारेश्वर का मंदिर हो गया, महेश्वर का मंदिर हो गया, ये सारे के सारे दोस्तों इंपॉर्टेंट, खासतौर से ओंकारेश्वर और महेश्वर मंदिर, ये भी हमारी किस नदी के तट पर है, यानी कि नर्मदा नदी के तट पर है। तो नर्मदा नदी कहाँ से निकल रही है, अमरकंटक की पहाड़ियों से निकल रही है। अगला क्वेश्चन देखिए, बीसवां क्वेश्चन है और बीसवें क्वेश्चन में पूछा है कि पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों में कौन सी दो पर्वतों श्रेणियों के बीच से होकर बहती है। मतलब पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों में कौन सी दो पर्वत श्रेणियों के बीच से होकर बहती है, शरावती, नर्मदा, माही या फिर साबरमती। मतलब अगर आप लोग भारत का मैप इस प्रकार से देखेंगे ये वाला, तो आपको बताना है कि पश्चिम की ओर जो बहने वाली नदियां हैं यहाँ से, मतलब इस दिशा में जो भारत की पश्चिम की ओर बह रही हैं, तो इनमें से कौन सी नदी ऐसी है जो दो घाटियों, दो पर्वतों के बीच से होकर बहती है। अभी जस्ट मैंने आपको बताया भी था, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नर्मदा। अगर आप लोगों को याद होगा, मैंने ये पर्वत, ये मैंने आपको चित्र अभी बताया था कि ये आपको ऊपर विंध्याचल दिखेगा, नीचे सतपुड़ा और पश्चिम की ओर नर्मदा नदी गिर रही है अरब सागर में। अगला क्वेश्चन देखिए, इक्कीसवां क्वेश्चन है और इक्कीसवें क्वेश्चन में पूछा है कि निम्न में से अरब सागर में गिरने वाली नदी कौन सी है, यानी कि अरब सागर में इनमें से कौन सी गिरती है, गोदावरी गिरती है, ताप्ती गिरती है, कृष्णा गिरती है या फिर महानदी गिरती है। भाई आप लोगों को इतना तो पता ही होगा कि जो भारत है तो भारत के इस दिशा में ये पूरा बंगाल की खाड़ी है और ये पूरा अरब सागर है। तो बहुत बहुत सारी नदियाँ हमारी <coughs> ज़्यादातर बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं और कुछ नदियाँ हमारी जो है अरब सागर में गिरती है। तो इनमें से कौन सी नदी ऐसी है जो हमारी अरब सागर में गिरती है? तो सिंपल सा था, राइट आंसर हो जाएगा ताप्ती। भाई नर्मदा ताप्ती, अभी बार बार बोल रहा हूँ, नर्मदा ताप्ती लूनी, ये लूनी ऊपर से आ रही है, ये नर्मदा आ रही है, ताप्ती, ये तीनों नदियाँ गिरती है। बाकी भाई गोदावरी इधर गिरती है, कृष्णा इधर गिरती है, महानदी भी इधर गिरती है ना। तो ये आपको स्पेशली याद रखना है। अगर आप मैप में भी देख रहे होंगे, देखो मैप में देख लो ये कैसे कैसे गिरती है नदियाँ। ये देखो, ये ताप्ती नदी मैंने अभी आपको पूछा था, ताप्ती नदी सीधा यहाँ गिर रही है। बाकी नर्मदा नदी देखो इतने दूर से यहाँ गिर रही है, माही नदी भी यहाँ गिर रही है, लूनी नदी भी आकर यहाँ गिर जाती है।
इसके अलावा ये सारी नदी अगर आप इधर देखेंगे, महानदी इधर गिरती है, गोदावरी आपका इधर गिरती है, कृष्णा नदी इधर गिरती है, कावेरी भी इधर गिरती है। तो ये सारी नदियाँ हमारी पूर्व की ओर यानी कि बंगाल की खाड़ी में गिरती है। केवल अरब सागर में ये तीन चार नदियाँ गिरती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है बाईसवां क्वेश्चन, और बाईसवें क्वेश्चन में पूछा है कि निम्न में से कौन सी नदी उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है। मतलब अब आपको उड़ीसा जो राज्य है आपको बताना है कि केवल उड़ीसा में कौन सी बनाती है। जैसे गोदावरी है, ताप्ती है, कृष्णा है, महानदी है, तो उड़ीसा में कौन सी बनाएगी? ये थोड़ा क्वेश्चन अच्छा है, लेकिन बहुत सारे लोगों जिन्होंने मैपिंग अच्छा किया है उनके लिए बड़ा आसान होगा। राइट आंसर हो जाएगा महानदी। दोस्तों मैप के माध्यम से दिखाया जाए तो मैप के माध्यम से आप लोग आसानी से पहचान लोगे कि उड़ीसा हमारा कहाँ पर है। देखो इसका राइट आंसर था महानदी, तो महानदी आपको दिख रही है ये वाला, और ये हमारा उड़ीसा का एरिया ये वाला आपको दिख रहा होगा, ये वाला, ये वाला। तो उड़ीसा में कौन सी नदी आ रही है? महानदी। बाकी यहाँ पर ऑप्शन में पूछा था गोदावरी नदी, तो गोदावरी नदी आपको दिख रही होगी यहाँ पर, यानी कि इस वाले नीचे आंध्र प्रदेश वाले क्षेत्र में। ताप्ती नदी आपसे पूछा है तो ताप्ती नदी आपका इस क्षेत्र में जा रही है, ये भी इसकी नहीं होती। कृष्णा नदी आप देख लो, कृष्णा नदी भी नीचे हमारे इस क्षेत्र में जा रही है। तो उड़ीसा वाले में क्या होती? महानदी। महानदी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए तेईसवां क्वेश्चन है, और तेईसवें क्वेश्चन में भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। इसमें पूछा है कि निम्न में कौन सी नदी एस्चुरी या फिर ज्वारनमुख नहीं बनाती है। मतलब एस्चुरी या फिर ज्वारनमुख नहीं बनाती। देखो दो चीजें बनती है नदियों के द्वारा, एक तो नदी बनाती है डेल्टा, ऐसे करके ये होता है डेल्टा, और एक एस्चुरी का मतलब होता है नदी आती है और काट के सीधा ऐसे करके अंदर की ओर गिर जाती है, मतलब वो डेल्टा नहीं बनाती, सीधा गिरती है। तो एस्चुरी और डेल्टा इन दो में अंतर होता है। तो डेल्टा कौन सी है, एस्चुरी कौन सी है? तो एस्चुरी कौन नहीं बनाती है? नर्मदा, ताप्ती, मांडवी, महानदी। तो सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्तों, अभी बार बार आपको पढ़ा रहा हूँ। जो महानदी है भाई, महानदी देखा नहीं पूरा डेल्टा बना रही थी पूर्वी की ओर। नर्मदा, ताप्ती, मांडवी ये तीनों नदियां दोस्तों इधर की ओर गिरती हैं, ऐसे में पश्चिम की ओर, और सीधा गिर के अंदर की ओर चले जाती है, यानी ये एस्चुरी या फिर हमारा ज्वारनमुख बनाती है। तो आप लोगों को ये याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, चौबीसवां क्वेश्चन है, और चौबीसवें क्वेश्चन में पूछा है कि भारत की दक्षिण भारत की नदियां निम्न में से कौन सा अपवाह तंत्र रखती है? ये दोस्तों क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है। आर्य, वृक्षनुमा, जालीदार या फिर खंडित। भाई जितनी भी नदियां देखेंगे सारी की सारी नदियां इस प्रकार से जो वृक्षनुमा तंत्र बनाती हैं, पूरा जड़ी और इधर को जो है पूरा ऐसा फैला कर जाती है। तो सीधा सिंपल से याद रखना, यानी कि ऑप्शन बी वृक्षनुमा। तो दक्षिण भारत की जो नदियां हैं वो अपवाह तंत्र में वृक्षनुमा सिस्टम बनाती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, पच्चीसवां क्वेश्चन है, और ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में पूछा है कि कावेरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है। ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। कावेरी नदी का उद्गम ब्रह्मगिरी पहाड़ी से, अमरकंटक पहाड़ी से, या फिर यहाँ पर नीलगिरी की पहाड़ी से, या पारसनाथ की पहाड़ी से। सब मोस्ट इंपोर्टेंट, ये पर्वत ही अलग अलग पूछे जाते हैं। तो कावेरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? राइट आंसर हो जाएगा, जो लोग जा रहे होंगे ऑप्शन ए के साथ, ब्रह्मगिरी के साथ, वो बिल्कुल सही जा रहे हैं।
मैप के माध्यम से अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो हमारी जो ये कावेरी नदी है, तो आप लोगों को याद रखना है जहाँ पर पश्चिमी घाट वाला सिस्टम शुरू हो जाता है, तो इसी जगह पर आपको दोस्तों आपको यहाँ पर ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ मिलेगी और यहीं से हमारी कावेरी नदी का उद्गम होता है और ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बाकी फिलहाल बढ़ते हैं छब्बीसवें क्वेश्चन की ओर और इस छब्बीसवें क्वेश्चन में पूछा है कि निम्नलिखित नदियों में से किसको दक्षिण की गंगा कहा जाता है। भाई दक्षिण की गंगा बहुत बार एग्जाम आता है कि दक्षिण की गंगा, कावेरी, गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा। तो सिंपल सा है, सारे के सारे जा रहे होंगे ऑप्शन ए के साथ। तो 26 का आंसर हो जाएगा दक्षिण की गंगा यानी कि कावेरी नदी। 27वां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ना कि वहां लिखा हुआ है नहीं गिरती है। तो बंगाल की खाड़ी में कौन गिरती है? गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, लूनी, नर्मदा, ताप्ती, महानदी, कृष्णा, कावेरी या ए तथा सी, मतलब ए या सी। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, जो लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे होंगे वो बिल्कुल सही जा रहे होंगे। देखिए कैसे मैं आपको समझा देता हूँ कि कौन-कौन सी नदी कैसे गिर रही है। पहला तो देखो यहाँ पर जो ऑप्शन ए में आपसे पूछा है, ऑप्शन ए में पूछा है कि गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी। तो आप लोगों को पता है, देखो गंगा नदी भी बंगाल की खाड़ी में आ रही है, ब्रह्मपुत्र भी इस, क्या कहते हैं, ब्रह्मपुत्र भी बंगाल की खाड़ी में गिर रही है और जो हमारी गोदावरी नदी है ये भी बंगाल की खाड़ी में। तो गंगा भी यहाँ पर, ब्रह्मपुत्र भी, गोदावरी भी। ऑप्शन बी है लूनी, नर्मदा, तापी। तो अगर हम लोग इसकी बात करें तो नर्मदा यहाँ पर है, ताप्ती यहाँ पर है और लूनी नदी यहाँ पर। ये तीनों जो नदियाँ हैं ये गिरती हैं हमारी अरब सागर में। तो बस केवल ये ऑप्शन अड़ जाता। बाकी महानदी, कृष्णा, कावेरी, देखो महानदी भी यहाँ पर गिर रही है, कृष्णा भी यहाँ पर गिर रही है, कावेरी भी, ये सारी नदियाँ गिरती है कहाँ पर? बंगाल की खाड़ी में। तो हमारा इनमें से ऑप्शन जो डी है ये बिल्कुल सत्य हो जाता। अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखिए, दामोदर नदी किस नदी की सहायक नदी है? दामोदर नदी किस नदी की सहायक नदी है? और ऑप्शन में आपके सामने है गोदावरी, ताप्ती, कावेरी या फिर हुगली। तो दामोदर नदी भी कई बार इस पर हमारी दामोदर घाटी नदी घाटी परियोजना भी बनी है। तो दामोदर नदी किसकी सहायक नदी है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हुगली। हुगली ये वही है जिसके तट पर कलकत्ता शहर भी बसा हुआ है। ये आप देख रहे होंगे यहाँ पर ये हुगली नदी इसमें आ रही है, ये दामोदर नदी आ रही है। तो कलकत्ता हुगली नदी के तट पर है। कई बार क्वेश्चन ये भी बनता है कि कलकत्ता किस नदी के तट पर है, तो हुगली के तट पर है। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइनवा क्वेश्चन है कि दामोदर नदी का उद्गम स्थान किस स्थान से होता है, मतलब दामोदर नदी कहाँ से निकलती है। तो ऑप्शन है आपके सामने तिब्बत से निकलती है, छोटा नागपुर से निकलेगी, मेघालय के पठार से या फिर दोस्तों अरावली की। तो दामोदर जो नदी है ये हमारी निकलती है भाई छोटा नागपुर का पठार। हमारा जो पश्चिम बंगाल है, झारखंड है, तो उस क्षेत्र से यानी कि मुख्य रूप से जो झारखंड है वहाँ से हमारी ये नदी निकलती है। अगर आप लोग यहाँ पर मैप में देख रहे होंगे तो मैप में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा छोटा नागपुर का पठार और इसी जगह से हमारी जो है ये नदी इस प्रकार से निकलती है। तो याद रखिएगा जो दामोदर नदी है ये छोटा नागपुर के पठार से निकलती है।
अगला क्वेश्चन है, तीसवा क्वेश्चन है, और इसमें पूछा है कि जो कपिली नदी है ये निम्न में से किस नदी की सहायक नदी है? कपिली नदी। ऑप्शन में गंडक नदी है, गंगा है, कोसी है या फिर ब्रह्मपुत्र। तो कपिली नदी एग्जाम में पूछा हुआ है और सीधा याद रखना कि सर ने कहा था ब्रह्मपुत्र, यानी कि जो कपिली नदी है सीधा मेरा याद रखना ब्रह्मपुत्र में मिलती है। बाकी दोस्तों ब्रह्मपुत्र की मैंने अभी आपको बहुत सारी नदियां बताई भी थी कि कौन कौन सी है। जैसे अब अगर हम लोग बात करें अरुणाचल प्रदेश में दिहांग है, दिबांग है, लोहित है, ये ब्रह्मपुत्र की है। इसके अलावा सुबनसिरी है, इसके अलावा ये धनसिरी है, मानस आ चुकी है, संकोश आ चुकी है, रेडेक है, ये है। और जो हमारी अभी मैंने आपसे बताई ये नदी भी इसी में आकर मिल जाती है। तो याद रखिएगा, यानी कि ये भी सहायक नदी किसकी है? जो हमारी कपिली नदी है, ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है इकतीसवां क्वेश्चन, निम्न में से किस नदी का उद्गम स्थल भारत में नहीं है? मतलब भारत से ये उद्गम होता ही नहीं है। व्यास का नहीं होता है, चिनाब का नहीं होता है, रावी का नहीं होता है, या फिर दोस्तों सतलज का नहीं है, मतलब जो भारत से नहीं निकलती है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर आप लोगों ने इसको अच्छे से देखा होगा भाई व्यास नदी भी भारत से निकलती है, चिनाब भारत से निकलती है, रावी भी। जो सतलज नदी है, सतलज नदी हमारी बाहर से निकलती है, यानी कि ये तिब्बत से निकलती है। मैंने अभी जस्ट आपको बताया भी था कि जो यहाँ पर हमारा ये कैलाश मानसरोवर है उसी से सतलज भी निकलती है, सिंधु भी निकलती है, उसके आसपास से ब्रह्मपुत्रा भी निकलती है। तो सतलज नदी भारत के बाहर से निकलती है। थर्टी टू है, निम्न में से कौन सी नदी अपने मार्ग में परिवर्तन करने के लिए बहुत प्रसिद्ध है? मतलब जो अपने मार्ग में चेंजिंग लाती है। तो व्यास नदी है, चिनाब है, रावी है, या फिर दोस्तों कोसी नदी है। तो अपने मार्ग में मतलब जब कभी उफान पर आती, कभी इधर को चेंज होकर निकलती, कभी इधर को, तो ये अपने मार्ग में बहुत परिवर्तन लाती हैं। तो वो नदी है दोस्तों कोसी, है ना। तो कोसी नदी याद रखिएगा, कोसी अपने मार्ग में बहुत परिवर्तन लाती है। बाकी बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास थर्टी थ्री क्वेश्चन, और तैंतीसवें क्वेश्चन में पूछा है कि किस नदी को कालंदी नदी के नाम से जाना जाता है। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, पौराणिक ग्रंथों में कालंदी नदी, यमुना, गंगा, रावी, कोसी। दोस्तों जो यमुना नदी है, यमुना को ही कालंदी नदी के नाम से जाना गया है, क्योंकि एक कालंदी पर्वत बताया गया है, उस पर्वत से यमुना नदी का उद्गम माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौंतीसवां क्वेश्चन है, और चौंतीसवें क्वेश्चन में भी पूछा है कि कावेरी नदी कहाँ पर गिरती है। देखो कितना सिंपल सा क्वेश्चन, अब तो याद हो गया होगा तब से लेकर नदियां दिखा दिखा के। बंगाल की खाड़ी, अरब सागर, खंबात की, या फिर इनमें से कोई। तो भाई ज़्यादा समय नहीं लूंगा, सीधा सा बंगाल की खाड़ी में गिरती है। अभी बताया नहीं मैंने सारी नदियां हमारी कौन कौन सी गिरती है बंगाल की खाड़ी में। भाई यहाँ से देखोगे ना तो हमारी कौन कौन सी गिर रही है, हमारी महानदी जो है बंगाल की खाड़ी में गिर रही है, गोदावरी गिर रही है, कृष्णा गिर रही है, ये वो कावेरी है जो एग्जाम में पूछा है। तो सब नदी कहाँ पर गिर रही है, यानी कि बंगाल की खाड़ी में। अगला क्वेश्चन है, और दोस्तों ये मेरा आखिरी क्वेश्चन भी है इस सेशन का, और ये क्वेश्चन है पैंतीसवां, भारत तथा नेपाल के मध्य कौन सी नदी सीमा बनाती है? यानी हमारा जो भारत है, भारत और नेपाल के मध्य एक नदी है जो सीमा बनाती है, तो आपको बतानी है कौन सी है, सरयू, रामगंगा, काली या फिर गोमती। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, जो काली नदी है दोस्तों ये उत्तराखंड जो राज्य है वहां पर बहती है और उत्तराखंड और नेपाल के बीच सीमा का निर्धारण करती है। तो राइट आंसर हो जाएगा काली नदी।
तो ये दोस्तों मेरे आज के यानी कि भूगोल विषय के जो दूसरा मेरा पार्ट आपके बीच आया है उससे संबंधित मैंने आज जो है नदियों से संबंधित प्रश्न लाए थे। तो आप लोगों से इतनी विनती है दोस्तों, अगर आपको वास्तव में अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बाकी वीडियो को भाई लाइक अवश्य कीजिएगा। और अगर आप सुझाव देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है, कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं कि मुझे किस पर और वीडियो लानी चाहिए, कौन-कौन सी आपकी जो है डिमांड है कि किस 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 विषय पर मुझे वीडियो रखनी है, तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। बाकी जिन लोगों ने मेरी पहला पार्ट नहीं देखा है वो जाकर मेरा यानी कि भारत के जो बांध और परियोजना से संबंधित प्रश्न है उसे अवश्य देखें। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही है, बाकी मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।